Hello friends, welcome back our channel. आप सभी का आपके अपने चैनल पर स्वागत है। मैं नीतू आज आपके लिए लेकर आई हूँ HSSC PGT SCREENING EXAM के बारे में बात करने वाले हैं। बहुत सारे बच्चे हैं जो काफ़ी लंबे समय से इस एग्ज़ाम का वेट कर रहे हैं और वेट क्यों भी ना करें, क्योंकि भाई ये वैकेंसी आपकी 2019 में आई थी, ठीक है, 2019 में आई थी। उसके बाद अभी जो है अब 2022 आ चुका है, लेकिन इन वैकेंसीज़ का जो है एग्ज़ाम लेने का सरकार नाम ही नहीं ले रही है कि कब जो है इसका एग्ज़ाम होगा। इसके बीच में दो एसटेट भी निकाल दिए हैं। अब जो है वापस से वैकेंसी रीओपन कब होएँगी कोई अता पता नहीं है। बीच में अब सोशियो इकोनॉमिक का भी फंडा आ रहा है कि भाई सोशियो इकोनॉमिक के जो मार्क्स हैं वे उसको भी कम किया जाएगा। तो अब जो है बच्चे बार बार ये सोच रहे हैं कि एग्ज़ाम कब होगा, क्योंकि अगर एक प्रॉपर टाइम पे आपकी नोटिफिकेशन आए within three months, four months, five months, six month के अंदर एग्ज़ाम हो जाए तो बच्चे भी सीरियस होकर एक अच्छे तरीके से एग्ज़ाम को दे सकें, है ना। तीन तीन साल बाद एग्ज़ाम हो रहे हैं तो जो बच्चा उस टाइम पे सीरियस था वो बाद में क्या पता किसी रीज़न की वजह से ना पढ़ पाए। तो बहुत सारी चीज़ें होती हैं, लेकिन गवर्नमेंट को इन चीज़ों से फ़र्क ही नहीं पड़ता। उनको तो बस ये है कि भाई हाँ, हम लोगों ने दिखा दिया कि हमने इतने बच्चों को लगाया है, हमने इतनी सरकारी नौकरियाँ दी हैं, लेकिन उनको बच्चों की फीलिंग से कोई फ़र्क नहीं पड़ता, ठीक है। तो आज हम बात करने वाले हैं उसी से रिलेटेड कि EXAM STRATEGY क्या रहने वाली है, क्योंकि इतने लंबे समय तक जब एग्ज़ाम नहीं होता तो बच्चे डीमोटिवेट हो जाते हैं। बहुत सारे बच्चे तो ऐसे हैं जो सिर्फ और सिर्फ इसी वैकेंसी के ऊपर बैठे हुए हैं, क्योंकि फिर बच्चों की एज भी जाती है, फिर जो किसी का स्टेट के एग्ज़ाम की वैलिडिटी भी ख़त्म हो गई, बहुत सारी चीज़ें वेरी करती हैं, लेकिन गवर्नमेंट को इन चीज़ों से कोई फ़र्क नहीं पड़ता। तो अब बात यह है कि भाई कई बच्चे ऐसे होंगे जो इस एग्ज़ाम के बाद दोबारा एग्ज़ाम ही ना दे पाएँ, क्योंकि उनकी क्या पता एज ही चली जाए, है ना, भाई एज लिमिट ख़त्म हो जाए, आगे वो कोई दूसरा फॉर्म ना दे पाए। तो ये जो एग्ज़ाम है वो उनके लिए do and die वाला है कि भाई करना ही करना है, ठीक है। तो अब जो है, अब क्या करें, है ना, किस तरीके से जो है पीजीटी स्क्रीनिंग एग्ज़ाम की प्रिपरेशन करें कि भाई एग्ज़ाम को पास कर दें। तो सबसे पहले देखो, आप लोगों ने देखा होगा कि भाई एक तो कंसिस्टेंसी बहुत ज़्यादा मैटर करती है कि अगर आप कोई भी काम करते हैं तो उसके अंदर आपकी कंटिन्यूटी होनी चाहिए, चाहे आपका लेवल कैसा भी है। भाई एक इंटेलिजेंट बच्चा है, चार दिन पढ़ रहा है, आगे पढ़ ही नहीं रहा है। एक बच्चा ऐसा है स्लो है, इतना अच्छे समझ में नहीं आता, चीज़ें धीरे धीरे याद होती हैं, धीरे धीरे दिमाग में जाती हैं, लेकिन वो लगातार लगातार धीरे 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 अपनी कैपेसिटी को जो है कंटिन्यू है, है ना, और अपना जो है कंटिन्यू है तो उससे क्या होगा, और एक आप रिवीजन कर रहे हो, सबसे मेन बात होती है कंटिन्यूटी, और सेकंड होता है कि रिवीजन, कि भाई आपने जो चीज़ कर ली उसके उसको जो है आप कितना रिवाइज कर पा रहे हो, तो सबसे मेन चीज़ होती है। तो इसी में जो है आपको कंसिस्टेंट रहना है। और जब अगर आपका सिलेबस हो गया, अगर आपने अपने सिलेबस को बहुत अच्छे से कर लिया है, तो भाई टेस्ट सीरीज़, टेस्ट सीरीज़ सबसे ज़्यादा मेन रोल यहाँ पर प्ले करती है कि भाई आप जितना ज़्यादा टेस्ट देंगे, जितना ज़्यादा आप पेपर अटेम्प्ट करेंगे, जितना ज़्यादा आप क्वेश्चन को समझने की कोशिश करेंगे, क्योंकि सबसे बड़ी बात होती है क्वेश्चन को पढ़ना, क्वेश्चन की लैंग्वेज को अंडरस्टैंड करना, क्योंकि जब तक आप क्वेश्चन को अच्छे से पढ़ के आंसर नहीं कर पाएंगे, क्या होता है कि एक क्वेश्चन मैंने जो है, मैं मैं अपने घर पे पेपर दे रही हूँ, मैंने उस टाइम पे क्वेश्चन को पढ़ा, और वही क्वेश्चन जो है जब आप एग्जाम दे रहे हो आपने वहाँ पे पढ़ा, दोनों को जब आपने पढ़ा ना तो आपका जो वे ऑफ थिंकिंग था वो अलग था, है ना। तो वही बात है कि जितने नंबर ऑफ क्वेश्चन आप, आप अटैम्प्ट करोगे उतना ज़्यादा जो है आप क्वेश्चन का नेचर समझ पाओगे, उतने जितना ज़्यादा क्लैरिटी से आंसर कर पाओगे। तो टेस्ट सीरीज़ बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती हैं। तो जो भी बच्चा टेस्ट सीरीज़ लगाना चाहता है और ये सोच रहा है कि भाई कहाँ पे मुझे पीजीटी स्क्रीनिंग की जो है कंप्यूटर साइंस की जो है टेस्ट सीरीज़ मिल जाएंगी, तो यहाँ पर आप देख सकते हो कंप्यूटर साइंस की जो टेस्ट सीरीज़ है वो आपको यहाँ पर अवेलेबल है टू नाइन नाइन में। अगर आप N S fifty code use करोगे तो आपको फिफ्टी परसेंट यानी कि वन फोर्टी नाइन रुपीज़ में पंद्रह पेपर यहाँ पर मिलने वाले हैं। सेम आपको एग्जाम जैसा पैटर्न मिलेगा कि नाइन्टी क्वेश्चन मिलेंगे, आपका पच्चीस परसेंट जो है वो हरियाणा जी के होगा, बाकी सेवेंटी फाइव परसेंट में आपका जो है आपका सब्जेक्ट भी आ जाएगा, प्लस जो आपका और हिंदी इंग्लिश मैथ्स ये सारे सब्जेक्ट्स होते हैं ये भी आ जाएंगे, ठीक है। अगर आप जो है कंप्यूटर साइंस इंक्लूड ना करके सिर्फ और सिर्फ कॉमन की प्रिपरेशन करना चाहते हैं तो सिर्फ और सिर्फ कॉमन के लिए भी यहाँ पर टेस्ट सीरीज़ अवेलेबल है। तो टेस्ट सीरीज़ के लिए भी अगर आप N S fifty code use करोगे तो आपको जो है फिफ्टी परसेंट डिस्काउंट मिल जाएगा। तो मेन यहाँ पर फंडा ये है कि भाई आप कोई भी एग्ज़ाम की प्रिपरेशन करो, अभी आपके पास टाइम है। अगर अप्रैल में आप एग्ज़ाम होता है तो अगर आप अभी टेस्ट सीरीज़ लेते हो तो डेली बेसिस पे अगर आप एक पेपर भी लगाओगे, उस पेपर को शिद्दत से सॉल्व करोगे, क्योंकि सबसे बात होता है पेपर तो कोई भी दे लेता है, लेकिन बाद में उस पेपर को एनालिसिस करना, देखना आपने क्या कहाँ गलत किया था, क्या चीज़ें थी क्या नहीं थी, वो सबसे ज़्यादा मैटर करता है एग्ज़ाम को क्वालिफाई करने में कि पेपर लगाने के बाद आप उसको एनालिसिस में कितना टाइम देते हो, उसको कितने अच्छे से आप अटेम्प्ट कर पा रहे हो, क्योंकि अगर वो नाइन्टी क्वेश्चन आपको दोबारा एग्जाम में दिख गए तो वहाँ से आपका कोई भी क्वेश्चन गलत नहीं होना चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं H S S C P G T screening computer के लिए पंद्रह टेस्ट यहाँ पर मिल जाएंगे और H S S C P G T screening common के लिए पंद्रह पेपर यहाँ पर मिल जाएंगे। तो जो भी बच्चा इंटरेस्टेड है वो कर सकता है, ठीक है। अब बात कर लेते हैं EXAM STRATEGY की। EXAM STRATEGY की मैं अगर बात करूँ तो अभी जो आपको देखो, अगर अप्रैल में एग्जाम है तो अभी जो आपको फोकस करना है, मैं बार बार कह रही हूँ, तीन से चार चीज़ों पर अच्छे से फोकस कर लो। पहला है आपका सब्जेक्ट, जिसको आप बिल्कुल भी इग्नोर नहीं कर सकते, चाहे बेशक पैंतीस से चालीस, लेकिन आप उसको इग्नोर नहीं कर सकते, उसको बिल्कुल बहुत अच्छे से कमांड बना लो। सेकंड है आपका Haryana GK. Haryana GK main role play करेगा यहाँ पे, ठीक है। ये दो सब्जेक्ट तो आपके मेन है जिसको आप लोगों को रात दिन अच्छे से अभी जो है तीन से चार घंटे आपको दोनों सब्जेक्ट को बहुत अच्छे से करना है, कंटिन्यूटी इनको, इनको पढ़ना है, रिवीजन करनी है, शिद्दत से इनको अच्छे से करना है, पेपर लगाना है, सब कुछ करना है, ठीक है। उसके बाद है आपका करंट। भाई करंट को, करंट को आपको जो है करंट से आपको वो भाई अटैच रहना, आज से ही करंट पढ़ना शुरू कर दीजिए, चाहे वो आपका हरियाणा का हो चाहे वो आपका जो है ऑल ओवर इंडिया को। करंट को आप बहुत अच्छे से कीजिए क्योंकि करंट में से क्वेश्चन आते हैं और बहुत कम बच्चे होते हैं, क्योंकि यही जो है आपका सिलेक्शन दिलवाता है, क्योंकि कई बच्चे जो है जीके को अच्छे से नहीं करते, जिसकी वजह से जो है तीन चार नंबर उनके कम हो जाते हैं और जो अच्छे से कर लेते हैं उनके तीन चार नंबर बढ़ जाते हैं। वही आपका सिलेक्शन का मेन, आप यहाँ पर कह सकते हो कि भाई मेन रोल प्ले करता है। तो अभी आपको जो तीन चीज़ों पे फोकस करना है वो आपका हरियाणा जी के करंट अफेयर्स प्लस आपका जो है सब्जेक्ट, ठीक है। इसके अलावा भी आपको और एक्स्ट्रा कुछ भी करने की जरूरत नहीं है। जब आपका मार्च आ जाएगा उसके बाद जो है आप Hindi, English, math, science, reasoning इन सभी पे जो है फोकस कीजिएगा, ठीक है। तो ये थी पूरी EXAM STRATEGY, किस तरीके से आपको प्रिपरेशन करनी है। और एग्जाम जो है अप्रैल से पहले बहुत रेयर चांसेस हैं कि अप्रैल के बाद ही होगा, अप्रैल में होगा या अप्रैल के बाद ही होगा, उससे पहले मुश्किल है। लेकिन हाँ, जब तक, जब अगर अभी तक आपने छुआ भी नहीं है, अगर आपने अभी तक बिल्कुल कुछ भी नहीं किया है, तो ये सारी चीज़ें अभी से ही स्टार्ट कर दीजिए ताकि जो आप अपने एग्जाम को क्लियर कर सकें। तो आई होप आपको अच्छे से वीडियो समझ में आ गई होगी, सारे डाउट्स क्लियर हो गए होंगे। फिर भी अगर किसी बच्चे को कोई डाउट है, कुछ पूछना चाहता है, तो कमेंट सेक्शन आप लोगों के लिए हाजिर है। तो फिर मिलेंगे ऐसी नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए bye bye, take care, thank you.